Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Green House Effect और ग्लोबल वार्मिंग। इससे पहले जो चैप्टर हमारा, इससे पहले जो टॉपिक हो चुका है आयन मंडल और ओजोनोस्फीयर हो चुका है। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं green house effect, green house gases और ग्रीन हाउस के साथ ग्लोबल वार्मिंग का क्या संबंध है उसको भी यहाँ पर देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले समझना होता है क्या कि ग्रीन हाउस क्या होता है, ग्रीन हाउस नाम क्यों पड़ा, ग्रीन हाउस होता क्या है। तो पहले क्या किया जाता था कि एक ग्रीन हाउस, एक हाउस बनाया जाता था जो कि उसके ऊपर एक ग्लास वॉल होता था और ग्लास का रूफ भी होता था। वो चारों तरफ से ग्लास का भी बना होता था या फिर ग्लास का सिर्फ रूफ भी होता था। उसमें क्या किया जाता था कि नीचे बहुत सारे ठंडे क्षेत्रों में पौधों को लगाया जाता था और ठंडे क्षेत्रों में जिस तरह से सूर्य किरणें कम पहुंचती हैं तो वहां पर इस तरह के घर बनाए जाते थे और वहां पर सूर्य किरणों को ट्रैप किया जाता था। जब वहाँ सूर्य किरणें उस ग्लास वॉल के ऊपर पड़ती थी और उसके बाद से भीतर की जो वो बहुत सारे हैं वो भीतर में चला जाता था और रेडिएशन के कारण वहां पर बहुत सारे भीतर तो आ जाते थे और भीतर के हिस्से को गर्म कर देते थे। मीन्स ग्लास वॉल के इनसाइड में जितना था वो गर्म हो जाता था, लेकिन बाहर में उन रेडिएशन को जाने नहीं, वो ट्रैप कर लेती थी, जिसके कारण पौधे वहां पर आसानी से बढ़ते थे। तो उसी के आधार पर उस गैस का नाम रखा गया green house. Green house, green house is a building, building with a glass walls और ग्लास रूफ, ठीक है, which allows the sun heat, जो क्या करते हैं सन हीट को अलाउज करते हैं भीतर आने के लिए फ्रीली, लेकिन but do not allows inside heat to go out, लेकिन ये नहीं जाने देते हैं हीट को, सन के हीट को बाहर नहीं जाने देते हैं। That is it trap sun heat inside. वो क्या करते हैं सन के हीट को इनसाइड ट्रैप कर लेते हैं उसको, और फिर क्या करते हैं keep the planets inside warm और plant sorry keep the plants inside warm, और पौधे इस तरह से गर्म होते थे और अपना जीवन यापन करते थे। ठीक है, तो ग्रीन हाउस गैसेस में मेनली यहाँ पर CO2 और मीथेन को ही ग्रीन हाउस गैस कहा गया है, यह ध्यान रखिएगा। यहाँ पर ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को ग्रीन हाउस गैस नहीं कहा जाता है, CO2 और CH4 यानी मीथेन को ही ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। और बहुत सारे ऐसे होते हैं जैसे कि नाइट्रोजन ऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ये सब क्या करते हैं कुछ इफेक्टिव, कुछ ये सहायता करते हैं। उसमें क्या है Green House Effect क्या होता है, सबसे पहले क्या जानना है Green House Effect होता क्या है। तो the trapping of the sun warmth, जो सूर्य की गर्म किरणों को, सूर्य की किरणों को उसके भीतर ट्रैप करने की क्रिया को in a planets lower atmosphere, जो हमारे एटमॉस्फेयर के लोअर हिस्से में due to greater transparency of the atmosphere, मतलब ऐसा करना कि एक लेयर बना देना है, उस गैसों का एक लेयर बन जाता है और वो गैसें जब वो सूर्य की किरणें आती हैं और वहां पर आने के बाद वो वापस नहीं जाने देती हैं, उसको ट्रैप कर लेती हैं।
Visible radiation from the sun, जो विजिबल रेडिएशन सन का है, then infra infrared जो रेडिएशन होते हैं वो दोनों को आने आने के बाद उसको ट्रैप कर लेती हैं और emitted from the planet's surface, और बाद में उसको फिर से इमिट करती हैं, फिर से उसको ऐसे करती हैं कि ताकि वो न जा पाए। यहाँ पर अच्छे से हम लोग समझेंगे, उसको आप लोग देखिए कैसे सम, कैसे होता है। सबसे पहले होता क्या है, मान लीजिए यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए कुछ इस तरह से है, ये अर्थ है हमारा, माना कि ये अर्थ है, ठीक है। यहाँ पर सूर्य की किरणें आ रही है, ये सन है, सूर्य की किरणें आ रही हैं, बहुत सारी ऐसी किरणें आ रही हैं, लेकिन जो लॉन्ग वेव वाली जो किरणें होती है ना, लॉन्ग वेव और ऐसी किरणें जो कि लंबी लंबी तरंग, सॉरी, लंबी तरंग दैर्घ्य या फिर लार्जर वेवलेंथ कहा जाए या फिर इंफ्रारेड रेडिएशन कहा जाए, ये सब किरणें जब आती है ना, तो आने के बाद ये वायुमंडल के एक हिस्से से कभी-कभी ये यहाँ पर बहुत सारी किरणें क्या होती हैं कि आ, यहाँ पर जैसे solar radiation passes through the clear atmosphere, बहुत सारी ऐसे सोलर रेडिएशन जो क्लियर एटमॉस्फेयर में पास कर जाती हैं। पहले क्या आती हैं, आती हैं। आपने सबसे पहले ये जानना है कि यहाँ पर जो हमारे अर्थ के चार, हम लोग अर्थ के ऊपर रहते हैं, हम लोग अर्थ के चारों ऊपर कुछ ऐसा कुछ प्रोटेक्शन नहीं लगा हुआ है, सिर्फ गैसियस है, ठीक है। तो गैसों के, गैसों के भीतर से क्या आ रही है, सूरज की किरणें आ रही हैं यहाँ पर। उसके बाद क्या हो रहा है कि some solar radiation are reflected, कुछ ऐसे सोलर रेडिएशन है जिसको रिफ्लेक्ट कर दिया जाता है बाय the atmosphere, atmosphere के द्वारा उसको रिफ्लेक्ट कर दिया जाता है, वापस भेज दिया जाता है एंड the earth surface के द्वारा, ठीक है। बहुत सारे कुछ यहाँ पर लिखा है कुछ, कुछ सोलर रेडिएशन आर रिफ्लेक्टेड, कुछ सोलर रेडिएशन को एटमॉस्फेयर के द्वारा रिफ्लेक्ट कर दिया जाता है और अर्थ सरफेस के द्वारा। अब क्या हुआ, solar energy is absorb by the earth surface. हम लोग जानते हैं ना कि सोलर एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है अर्थ सरफेस एंड उसके बाद उसको वार्म करता है, गर्म करता है, and is converted into heat, और उसको हीट में कन्वर्ट करते जाता है, causing the emission of, emission of long wavelength infrared back to the atmosphere. उसके बाद जितनी जो ये, ये जो जब सूरज की किरणें आई तो उसके साथ साथ बहुत सारी ऐसी लंबी लॉन्ग वेव भी आई, इंफ्रारेड भी आई, ठीक है। वो क्या आने के बाद फिर से उनको री इमिट किया जाता है। जब वो हीट बहुत ज्यादा आता है और जब गर्म हो जाता है, ये हमारा ये सरफेस गर्म हो जाता है, तो फिर से ये री इमिट करने लगता है, ठीक है, ये फिर से री इमिट करने लगता है। और उसके बाद जो ये जो गैसों का जो आवरण है, जो चारों तरफ से ये जो आवरण है गैसों का, ये है CO two green house gases है, और ये इस गैस के आवरण के बीच में ये जाके फंस जाता है और फंसने के बाद इसको वापस वायुमंडल में, वापस एटमॉस्फेयर में जाने नहीं देता है फ्रीली, जिसके कारण ये हिस्सा जो है वो गर्म रहता है, ठीक है। ये इस गर्म रहने के कारण दिन प्रतिदिन ये गर्म होते जा रहा है। ये गर्म रहने के कारण ही ये इसको कहा गया है Green House Effect.
अब ये जो ट्रैप हो गया, धीरे धीरे मान लीजिए कि इस गैसों का लेयर बढ़ता चला गया, यानी काफी ज्यादा ये एटमॉस्फेयर के बाहर, ये हमारे अर्थ के सरफेस के बाहर जो एक लेयर है गैसों का, ये बढ़ता चला गया, तो ये क्या करेगा, हमारे पृथ्वी को ज्यादा गर्मी प्रदान करेगा, जिसके कारण क्या होगा कि जो हमारे पोलर या फिर जितने बर्फ है वो पिघलते हुए जाएँगे और हमारा जो अर्थ का टेम्परेचर दिन प्रतिदिन बढ़ता चला जाएगा। इसी को ही ग्लोबल वार्मिंग कहा गया है। Some of the infrared radiation is absorb, कुछ इंफ्रारेड रेडिएशन जो एब्जॉर्ब हुआ था पृथ्वी के सरफेस के द्वारा, अर्थ के सरफेस के द्वारा, वो क्या होता है, जब वो बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है पृथ्वी का सरफेस, तो वो क्या करते हैं, फिर से उसको री इमिट करने लगते हैं और वो गैस ग्रीन हाउस मॉलिक्यूल क्या करते हैं उसको, कि उसको एब्जॉर्ब, उसको जाने ही नहीं देते हैं और surface gains more heat and infrared radiation emitted again, और उसके बाद फिर से ये री इमिट होने लगता है। पूरा प्रोसीजर ऐसा ही है, ठीक है। यही धीरे धीरे गर्म होने के कारण, अर्थ का सरफेस गर्म होने के कारण इसी को एक ग्लोबल वार्मिंग या वैश्विक उष्णता कहा गया है। यानी पृथ्वी के वायुमंडल में हरित गृह गैसों यानी ग्रीन हाउस गैसों के कारण वृद्धि, उनके वृद्धि के कारण विश्व स्तर का वायुमंडल का जो तापमान है वो क्या है, वो वृद्धि होते चला जा रहा है, उसी को ही ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। इसी तरह से उसके प्रभाव को ही पृथ्वी के तापमान में वृद्धि हो रही है और भूमंडलीय वातावरण में भी हमारा बहुत सारे परिवर्तन हो रहे हैं, ठीक है। इसको हम लोग कैसे रोकथाम, इसकी रेमेडीज क्या हो सकती है, ग्रीन हाउस गैसों का किस तरह से हम लोग रेमेडी, किस तरह से हम लोग उसको कम कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात कि जो जीवाश्म ईंधन है, जिसको फॉसिल फ्यूल कहा जाता है, जो बहुत दिन से जो जिससे कोयला है, ये सब चीजें हैं, उनको ना जलाया जाए, उनका उपयोग कम किया जाए और ताकि सी ओ टू की मात्रा बनी रहे। उसके बाद रासायनिक खाद का उपयोग कम करने पर एन टू ओ कम होगा। एन टू ओ के कम होने से क्या होगा, ये जिस तरह से यहाँ बताया गया ना कि कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और ये नाइट्रोजन ऑक्साइड जो होते हैं, ये सब क्या करते हैं कि वो अधिकांश भागों को अवशोषित कर लेते हैं सूर्य की किरणों को, ये लोग कम अवशोषित करेंगे, तो रासायनिक खादों का कम उपयोग करेंगे। सी एफ सी उत्पन्न करने वाले जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है उसको उत्पन्न करने वाले जो रेफ्रिजरेटर्स हैं और एयर कंडीशनर्स हैं, इनका कम से कम उपयोग करें और जंगल ना काटे और ना जलाएं, सबसे बड़ी बात। और पेड़ पौधों की संख्या को बढ़ाते जाएं ताकि जो बैलेंस है सी ओ टू और ऑक्सीजन का वो बैलेंस बरकरार रहे। और स्वचालित वाहनों का, यानी जो हम लोग जो वाहन जो यूज करते हैं ना बहुत सारे ट्रांसपोर्टेशन के लिए, उसका उपयोग जितना हो सके कम करें, ठीक है। इस तरह हमारी पृथ्वी ये बची हुई रहेगी और हमारा टेम्परेचर भी कम बढ़ता चला जाएगा। तो ये हमारी ज़िम्मेदारी है, ठीक है। तो मुझे समझ में आ रहा है कि आप लोग को ये ग्रीन हाउस समझ में आया होगा, ग्रीन हाउस क्या है, ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती हैं, Green House Effect क्या होता है और ग्रीन हाउस का किस तरह से प्रोसीजर से कैसे गर्म होता है, ये मुझे समझ में आ रहा है। यदि कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आएँगे रैशनल यूजेज ऑफ एनर्जी और उसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, और इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, सेल्फ स्टडी करिए और साइंस को रटने की जरूरत नहीं है, उसको समझ के पढ़िए तो ज़्यादा ईजी होगा और ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। तो इसको देख लीजिए एक बार फिर से, यदि कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। What is green house gases, green house gas क्या होता है, ठीक है, ये देख लीजिए और इसको अच्छे से याद कर लीजिए। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।